हेलो एवरीवन, मैं हूं सलमान और आप देख रहे हैं Indian budgies and love bird channel. दोस्तों, आज के वीडियो का टॉपिक है budgies parrot, love bird cockatiel, Java finches को एग फूड हमें गर्मियों में किस तरीके से देना होता है और क्यों देना है और क्या हमें अपने बर्ड को एग फूड देना ज़रूरी है या नहीं। अगर हम अपने बर्ड को एग फूड देना चाहते हैं तो उसका ड्यूरेशन क्या होना चाहिए, क्या टाइमिंग होनी चाहिए। तो चलिए दोस्तों, इसी टॉपिक पर बात होगी, चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, आप सभी जानते होंगे कि अंडे के कितने फ़ायदे हैं और अपने अपने बर्ड को अंडा देते हैं, एग फूड देते हैं तो वो बर्ड को कितना फ़ायदा देता है, क्योंकि इसके अंदर भरपूर मात्रा में कैल्शियम, विटामिन, प्रोटीन और सारे विटामिन इसके अंदर होते हैं। Vitamin A, vitamin E, vitamin B, potassium, calcium, ये सब इसके अंदर जितने भी विटामिन है इसके अंदर पाए जाते हैं। बहुत ताकतवर होता है और इसकी तासीर गर्म होती है और हम अपने बर्ड को देते हैं तो बर्ड की बॉडी में हीटनेस रखता है, ताकि हमने सर्दियों में हमें अपने हमेशा बताया कि सर्दियों में अपने बर्ड को हमेशा एग फूड देते रहें। तो दोस्तों, उसी तरह से गर्मियों में भी हमें अपने बर्ड को एग फूड देना चाहिए। मैं अपने बर्ड को ज़रूर एग फूड देता हूँ, चाहे गर्मी हो या सर्दी हो, लेकिन हाँ, उसका टाइम अलग अलग होता है, उसका टाइम पीरियड अलग होता है कि हम अपने बर्ड को आज हमने एग फूड दिया है तो अब कितने दिन बाद हमें अपने बर्ड को एग फूड देना है। तो ये गर्मियों में थोड़ा सा हिसाब किताब रखना पड़ता है। अपने बर्ड को एग फूड इतना दें कि वो हज़म कर सके और उसकी जो है तासीर है उसको वो झेल सके और बर्ड की जो एग फूड की जो गर्मी होती है वो उसको झेल सके, उसको मोशन ना लगे। इतनी क्वांटिटी में देना है और इतने दिन बाद देना है। तो फ्रेंड्स, हम अपने बर्ड को एग फूड ज़रूर देना चाहिए। और जैसे आप सर्दियों में हफ्ते में एक दिन एग फूड देते हैं और उसी तरह से गर्मियों में हमें ड्यूरेशन रखना है कि पंद्रह दिन में एक दिन आपको एग फूड ज़रूर देना है, ठीक है। अब जैसे कि अप्रैल चल रहा है तो अप्रैल में आप पंद्रह दिन का शेड्यूल बना लें, हर पंद्रह दिन में आपको बर्ड को एग फूड देना है। और जैसे मई, जून, जुलाई जब आगे ज़्यादा गर्मी होगी तो आप 20 से 25 दिन रख लें, 20 दिन 25 दिन में आपको ज़रूर एग फूड देना है। तो दोस्तों, इसके अंदर अंडे का छिलका होता है, उसके अंदर काफ़ी मात्रा में कैल्शियम होता है, उसको भी आप क्रश करके अंडे के अंदर डाल सकते हैं। और अभी ऑफ सीज़न है और सारे बॉक्स मटकियाँ उतार दी जाएंगी, तो हमें अपने बर्ड को एग फूड देते रहेंगे तो उसकी बॉडी में जो विटामिन्स हैं वो एग के ज़रिए वो पहुंचते हैं और अंडा खिलाने से उसके अंदर जो ताकत है, जो उसके अंदर ब्रीडिंग की जो पावर है वो बनी रहती है। तो हमें अपने बर्ड को एग फूड देते रहना है। जब सर्दियाँ होती हैं तो मेरा देने का तरीका हफ्ते में एक दिन होता है, वीकली संडे टू संडे में एग फूड देता हूँ। अब गर्मियाँ आ गई हैं तो मैं हर पंद्रह दिन में एग फूड देता हूँ। जैसे मैं आपको बता रहा हूँ कि अब इस वक्त आपको पंद्रह दिन में एक दिन आपको ज़रूर एग फूड देना है। अब आगे आप जाएंगे तो जितनी गर्मी बढ़ेगी तो आप उससे हिसाब से आप पाँच पाँच दस दस दिन का गैप बढ़ा सकते हैं। आप एग फूड आपको लेकिन ज़रूर देना है। और दोस्तों, गर्मियों में अगर आप इस तरीके से एग फूड देते रहेंगे तो उसका दूसरा फ़ायदा ये भी है कि बर्ड को अंडा खाने की, एग फूड खाने की आदत बनी रहेगी। जैसे सर्दियाँ आती हैं तो अपने बर्ड को एग फूड खिलाना शुरू करते हैं तो एग फूड खाने का उनको आदत नहीं होती है, तो आदत नहीं होने की वजह से एग फूड नहीं खाते। फिर लोग कमेंट करते हैं कि हमारे बर्ड एग फूड नहीं खा रहे हैं। तो दोस्तों इसी तरह से अगर आप बर्ड को एग फूड देते रहेंगे काफ़ी ड्यूरेशन से तो बर्ड को आदत बनी रहेगी। वो जब सर्दियाँ आएंगी तो बर्ड ऑटोमेटिक आपका एग फूड खाता रहेगा, तो आप आसानी से उसको देंगे और बर्ड खूब शौक से खाएगा और उसको हज़म भी करेगा और उसको जो चाहिए वो उसको एग के ज़रिए मिलता भी रहेगा। तो दोस्तों ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और मैं हमेशा अपने बर्ड को एग फूड देता हूँ और प्रेफर करता हूँ आप भी अपने बर्ड को एग फूड ज़रूर दें, क्योंकि इसकी जो बेनिफिट है वो बहुत ज़्यादा है और मैंने हमेशा अपने बर्ड को एग फूड दिया है। तो दोस्तों मैं अपने बर्ड को एग फूड जब देता हूँ तो ये रॉयल विंग्स ये हैंड फीड फार्मूला है, मैं इसको भी थोड़ा सा एक चम्मच एग फूड के अंदर मिला के देता हूँ। तो दोस्तों तरीका ये है गर्मियों में देने का कि मेरे पास दस पेयर लव बर्ड हैं और तीस पेयर बजीज़ हैं, तो मैं एक अंडा लेता हूँ और एक अंडे को बॉईल करके, काफ़ी सख्त बॉईल करके उसके अंदर क्रश करके मैं देता हूँ। तो ये हैंड फीड फार्मूला भी मैं इसके अंदर मिक्स कर देता हूँ। दोस्तों इससे भी बहुत अच्छा फ़ायदा है, बच्चों को आदत बनी रहती है। कभी मैं हैंड फीड पर भी बच्चों को लेकर आऊँगा, अगर मैं हैंड फीडिंग कराऊँगा तो बर्ड इसको खा लेंगे। तो दोस्तों ये मेरा तरीका है एग फूड देने का और प्रेफर करूँगा आप भी इस तरह से एग फूड देते रहें। तो दोस्तों ये थी छोटी सी वीडियो, और वीडियो पसंद आई हो तो LIKE कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।